जय गौ माता, वंदे मातरम मित्रों, ज्योतिर्मय गौमृत संस्थान में आपका हार्दिक स्वागत है। मित्रों, हम आज बात करेंगे किडनी फेलियर के बारे में। क्या है किडनी फेलियर? आज जो मैं आपको जिस षड्यंत्र के बारे में बताने जा रहा हूँ वो आज बहुत सोचने का विषय बन गया है। कल एक भाई का कमेंट आया था कि सर किडनी के बारे में बताइए, किडनी डायलिसिस पे उसकी स्थिति है। तो मित्रों, ये सोचने का विषय है कि हमारे देश में इतने किडनी डायलिसिस क्यों बढ़ रहे हैं या किडनी क्यों फेल हो रही है। उसका जो प्रमुख कारण है वो मैं आपसे आज साझा करने जा रहा हूँ। सबसे पहले समझिए कि ऐसी क्या स्थिति बनी कि कुछ वर्षों पहले हमारे जो किडनी डायलिसिस सेंटर हैं वो बहुत ही कम मात्रा में थे और किडनी फेलियर संबंधित केसेस भी बहुत ही कम थे, और फिर अचानक इतने ज़्यादा और हर अवस्था में बच्चों से लेके बड़ों तक की किडनी फेल हो रही है। इसके जो प्रमुख कारण है वो इस तरह से है। ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में इसके कारण अलग-अलग है। आपको समझने होंगे कि जो ग्रामीण क्षेत्रों में किडनी फेल हो रही है उसका कारण शहरी क्षेत्रों से अलग है। सबसे पहले हम समझते हैं ग्रामीण क्षेत्रों में। ग्रामीण क्षेत्रों में हमारे संस्थान में जितने भी पेशेंट आते हैं, अब इस तरह से समझिए कि 100% पेशेंट में से 80% पेशेंट ऐसे होते हैं जिनकी किडनी पेशेंट ने खुद ने ऐसी स्थिति में लाया है कि वो फेल हो गई, या किडनी फेल का जो मूल कारण है वो पेशेंट खुद होता है। किस तरह से ग्रामीण क्षेत्रों में सबसे पहले आप एक जो मुख्य है भूमिका रहती है किडनी फेल के कारण, फेल होने के कारण, वो यह है कि एलोपैथिक मेडिसिन का प्रयोग, दवाओं का प्रयोग और पेन किलर, दर्द निवारक दवाओं का प्रयोग। जो ग्रामीण क्षेत्रों में मजदूर वर्ग है उनका कार्य इस तरह से रहता है कि उनको बॉडी में दर्द, शरीर में दर्द उठता है तो उनको जो पेन किलर का सेवन करने की एक आदत सी हो जाती है और दिन में एक बार ज़रूर पेन किलर का सेवन करते हैं। बहुत सारे मरीजों से मेरी बात होती है तो वो बताते हैं कि ये कॉमन है, हर घर में है। तो ग्रामीण क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा एलोपैथिक मेडिसिन और दर्द निवारक का उपयोग होता है। उसके अंदर भी जो दर्द निवारक दवाओं का प्रयोग होता है वो जो एक दो रुपये में टैबलेट मिल जाती है, संभव होती है हर गांव में, उन मेडिसिन का प्रयोग होता है और वो डायरेक्ट किडनी पे अटैक करती है और किडनी फेल होने का प्रमुख कारण है ग्रामीण क्षेत्रों में। उनकी, उनके जो बच्चे होते हैं उनको भी आदत हो जाती है, छोटी सी चोट चोट लगी है या थोड़ा सा दर्द हो गया, कुछ भी कर लिया, बैठ लिया, तो वो सामान्य है, उनके लिए टैबलेट लेना कोई बड़ी बात नहीं है। उसके बाद ग्रामीण क्षेत्रों में अल्कोहल का प्रयोग, मदिरा पान, जो लीवर और किडनी दोनों के लिए हानिकारक है और उस पर किडनी फेल हो जाती है उसके सेवन से। शहरी क्षेत्रों में जो प्रमुख कारण है वो है उनका खान पान। सबसे ज़्यादा जो पैकिंग फूड है, फास्ट फूड है, इनका सेवन करने से किडनी पर बहुत ही प्रभाव पड़ता है, नेगेटिव प्रभाव। और सबसे जो घातक है पेय है, जो आजकल पैकिंग पेय मिल रहे हैं, जिसे आप पेप्सी, कोला और अन्य कंपनियों के जो पेय हैं वो डायरेक्ट किडनी पे अटैक करते हैं और किडनी के लिए इतने घातक हैं कि इनका कंटिन्यू सेवन से किडनी फेल, बॉडी में हार्मोन इनबैलेंस और बहुत सारी समस्याओं को देखने देखने के लिए मिल सकती है। सबसे ज़्यादा शहरी क्षेत्रों में पेट संबंधित, किडनी संबंधित, लीवर संबंधित रोग होते हैं। उनका एक ही कारण है, उनका खान पान। और शहरी क्षेत्रों में मैंने ऐसा भी देखा है कि जितना वो पानी नहीं पीते हैं उतना ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक है और जो पैकिंग पेय है उनका सेवन करते हैं। उनके घरों में इस तरह से जैसे पानी के कैंपर आते हैं उस तरह से इन पेय के कैंपर हैं। तो शरीर कहाँ जाएगा? जो अवांछित जो विष है अगर हमारे शरीर में प्रवेश करेगा तो वो किडनी उसको फिल्टर नहीं कर पाएगी और किडनी डैमेज होना ही होना है। अब ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में जो कॉमन कारण है, जो दोनों में है, वो अत्यंत ही महत्वपूर्ण है और यही सबसे बड़ा षड्यंत्र है। और यहाँ से ही किडनी फेल होना या किडनी संबंधित जितने भी रोग बढ़े उनका, उनकी शुरुआत हुई। तो यह है आयोडीन युक्त नमक। अब एक सोचने का विषय है मित्रों कि आयोडीन युक्त नमक हम सेवन नहीं करते थे। 10 से 12 साल के अंदर इसका प्रचलन सबसे ज़्यादा बढ़ा और ये बढ़ा नहीं, इसको बढ़ाया गया टीवी ऐड के कारण। टीवी में बताया गया और टीवी में इस तरह के ऐड चलाए गए और बताए गए आयोडीन युक्त नमक, आयोडीन की कमी हो जाएगी अगर ये नमक नहीं खाया तो आपका बच्चा मंदबुद्धि होगा। इस तरह के से बता के आयोडीन नमक का सेवन करवाया गया और लोगों को बताया गया कि आयोडीन युक्त नमक सेवन करना चाहिए। लेकिन आपने सोचने का जो विषय है वो है आयोडीन युक्त नमक आता कहाँ से? आयोडीन युक्त नमक समुद्र से लिया जाता है और समुद्र से जो नमक लिया जाता है इसके अंदर आयोडीन युक्त जो नमक है आपका जो पानी के रूप में लिया जाता है और जो पानी के अंदर प्लास्टिक भी घुला हुआ है, जो समुद्र का जो प्रदूषण है उसका लेवल कितना बढ़ा हुआ है, तो वो एक तरह का पॉलिश सॉल्ट है, जो प्लास्टिक मिक्स है वो नमक है। ये नमक कंपनियां पानी को तो उड़ा देती है, पीछे नमक बचता है, उस नमक को पॉलिश करने के बाद केमिकल मिलाती है और इसकी आयोडीन स्तर बढ़ाने के लिए सिंथेटिक आयोडीन मिलाती है। ये नमक के प्रयोग से आपके बॉडी में आयोडीन की मात्रा बढ़ जाती है और वो इतनी बढ़ जाती है कि हार्मोन इनबैलेंस का कारण होती है। और हार्मोन इनबैलेंस होने के बाद आपकी बॉडी की जो परिस्थिति रहती है, आपका जो पूरा मेटाबॉलिक प्रोसेस है पूरा गड़बड़ा जाता है। आपके हार्मोन अगर डिस्टर्ब हो गए तो डॉक्टर भी आपको किसी भी रोग, जो रोग होते हैं, आपको कंफर्म नहीं होगा किस तरह का रोग है। डॉक्टर एक ही बात बोलेगा, मेटाबॉलिक डिजीज़, इसका कोई नाम नहीं है और इसका कोई उपचार नहीं है। नाम बता दिया मेटाबॉलिक डिजीज़, आपका मेटाबॉलिज्म पूरा गड़बड़ हो गया। और इस नमक के प्रयोग से सबसे ज़्यादा किडनी के केसेस बढ़े और किडनी फेल होने का एक ही कारण है, ये जो आयोडीन युक्त नमक होता है, इसके सेवन के से जो बॉडी में टॉक्सिन बाहर निकालने का प्रोसेस है किडनी का, वो अवरुद्ध हो जाता है। जो किडनी का काम है टॉक्सिन बाहर निकालना। किडनी हमारा शरीर का फिल्टर है, छन्नी की तरह कार्य करता है। जो अच्छा है वो अंदर रखना है, रक्त रक्त को छानने का काम करता है, रक्त के अंदर जो अशुद्धियाँ हैं उनको बाहर निकालता है। लेकिन आयोडीन युक्त नमक के सेवन से जो रक्त की अशुद्धियाँ हैं वो बाहर निकलना बंद हो जाती है और फिर धीरे धीरे एकत्रित होती हैं और उसका भी एक लेवल होता है और उसके बाद किडनी फेल हो जाती है और आपका क्रिएटिनिन लेवल बढ़ जाता है। उसके बाद मित्रों, जब किडनी पेशेंट ऐसी अवस्था में आ जाता है कि जो शरीर के सिम्टम्स होते हैं, पेशाब गाढ़ा आना, कलर चेंज होना, पेशाब के अंदर ब्लड आना, कमर में पेन होना, भूख ना लगना, खून की अत्यंत कमी, इस तरह के लक्षण शो होते हैं और उसका डायग्नोसिस किया जाता है कि किडनी फेल हो चुकी है या आप उस लेवल तक पहुंच चुके हो। तो ये प्रोसेस शुरू होने के बाद एक ऐसी स्थिति में जाके बंद होता है जिसमें पेशेंट को मौत के सिवा कुछ नहीं रहता और अंत में एक दर्दनाक मौत होती है। समझिए किस तरह से। शुरुआती स्टेज में सबसे पहले समझिए क्रिएटिनिन लेवल। जो क्रिएटिनिन लेवल है वो हमारे बॉडी का जो सामान्य होता है वो है 0.6 से 1.2 mg पर डेसीलीटर, जो हमारे ब्लड है वो पर डेसीलीटर के अकॉर्डिंग। लेकिन जो पेशेंट्स है उसके अंदर 1.5 mg से 2.5 mg जब हो जाता है तब पेशेंट को प्राइमरी जो ट्रीटमेंट है वो शुरू किया जाता है। तो उनको इस तरह का ट्रीटमेंट दिया जाता है जिसमें कैल्शियम हो गया, आयरन हो गया और उसके बाद जो डाईयूरेटिक मेडिसिन है उनका सेवन करवाया जाता है। और इन मेडिसिन का सेवन करते करते पेशेंट लगभग आठ से नौ क्रिएटिनिन लेवल हो जाता है मेडिसिन के सेवन करने के बाद में भी। और उसके बाद पेशेंट को बताया जाता है कि आपको डायलिसिस की आवश्यकता है और डायलिसिस करवाना पड़ेगा। डायलिसिस क्यों करवाना पड़ेगा? क्योंकि आपकी ऐसी स्थिति होगी कि आपको डायलिसिस नहीं करवाओगे तो डॉक्टर एक ही बात कहेगी कि आप मर जाओगे, आपके पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। पेशेंट डायलिसिस करवाना शुरू कर देता है। अब डायलिसिस करने का जो तरीका होता है उनका ये होता है महीने में एक बार, फिर धीरे धीरे पंद्रह दिन में एक बार, फिर सप्ताह में एक बार, फिर सप्ताह में दो बार और फिर ख़त्म। लेकिन उसके बाद में भी नहीं छोड़ता है मित्रों। उसके बाद में डायलिसिस के बाद में उनके पास रहता है ऑप्शन कि पेशेंट के पास पैसे हैं तो उनको आप बताया जाता है कि आप किडनी ट्रांसप्लांट करवा दीजिए, जिससे पूर्ण संतुष्टि हो जाएगी, पूर्ण ट्रीटमेंट हो जाएगा, आराम हो जाएगा। किडनी ट्रांसप्लांट के लिए आप अपना डोनर ढूंढिए, डोनर की आवश्यकता होती है। सबसे पहले ढूंढिए कि किससे किडनी लेनी है। उसके बाद में सब कुछ व्यवस्था कर लेते हैं डॉक्टर। 20 से 25 लाख रुपए खर्च करके अगर आप किडनी ट्रांसप्लांट भी करवा देते हो तो 4 से 5 सालों के भीतर उसी अवस्था में पहुंच जाओगे, वो किडनी काम नहीं करेगी। लगभग 100 में से 2% पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनकी लाइफ टाइम तक किडनी वर्क करती है किडनी ट्रांसप्लांट के बाद, लेकिन बाकी 98% पेशेंट वापस उसी अवस्था में आ जाते हैं या पेशेंट ख़त्म हो जाते हैं। अगर आपकी ठीक हो और आपकी वापस फेल हो चुकी है तो डॉक्टर एक ही बात कहेगा, वापस डायलिसिस करवाइए और वापस किडनी ट्रांसप्लांट करवाइए, दूसरी किडनी ढूंढिए। तो आप समझिए किस तरह का ट्रीटमेंट है, पेशेंट कहाँ से आया था और कहाँ तक चला गया, और इसी के बीच में पेशेंट ख़त्म हो जाता है लेकिन ट्रीटमेंट नहीं होता है। तो मित्रों इस तरह से समझिए कि एलोपैथिक में kiddny failure का, किडनी डिजीज़ का कोई ट्रीटमेंट नहीं है। सिर्फ आप घूमते रह जाओगे लेकिन ट्रीटमेंट आपका नहीं होगा। जो आयुर्वेद में और पंचगव्य में जो ट्रीटमेंट है इसका पूर्ण ट्रीटमेंट है। लगभग हमारे संस्थान में छः महीने में पेशेंट पूर्ण रूप से ठीक होकर जाता है, लेकिन इसका जो ट्रीटमेंट है उसके लिए जो बलिदान आपको देना पड़ेगा, इस तरह से समझिए कि जिसकी जो चरण है ठीक होने के वो संघर्ष पर है। अगर आप संघर्ष करने के लिए तैयार हो, अपने आप को बचाने के लिए तैयार हो, तो आप आयुर्वेद से, पंचगव्य से ट्रीटमेंट ले सकते हैं। तो समझिए इसका जो ट्रीटमेंट का जो तरीका होता है वो चार चरणों में है। चार चरणों में जो पहला चरण है वो है परहेज। आपको परहेज करना है जो जो आपको बताया जाता है। दूसरा चरण है आहार।
जिस तरह का आहार बताया जाएगा उसी आहार का सेवन करना है। बाकी जो आहार मना किया जाए उन आहार का कभी सेवन नहीं करना है। तीसरा जो बहुत महत्वपूर्ण चरण है वो है योग और प्राणायाम। योग और प्राणायाम का महत्व इसलिए रहता है कि हमारी जो बॉडी होती है, शरीर है, उसके अंदर जो महत्वपूर्ण है, औषधियों से भी महत्वपूर्ण जो है वो है ऑक्सीजन। हमारी बॉडी का अगर ऑक्सीजन लेवल, शरीर का ऑक्सीजन लेवल अच्छा है तो आपको किसी भी तरह की कोई डिजीज़ नहीं हो सकती, लेकिन ऑक्सीजन लेवल बहुत कम है तो हर तरह की डिजीज़ होगी। तो योग और प्राणायाम से हम ऑक्सीजन लेवल को अच्छा कर सकते हैं, ऑक्सीजन लेवल इम्प्रूव कर सकते हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ा सकते हैं। तो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन लेवल अच्छा करने के लिए योग और प्राणायाम करना आवश्यक है। और किडनी के अंदर क्या होता है कि किडनी फेल, जब डॉक्टर बोलते हैं किडनी फेल हो गई है, किडनी कभी फेल नहीं होती। किडनी की जो अग्नि है वो कम हो जाती है। जैसा हमारे शरीर में हर अंग की एक अग्नि होती है, जैसे हमारे खाना पचाने के लिए जठर अग्नि होती है, उस तरह से किडनी की भी अग्नि होती है। और इस तरह से समझिए कि जो किडनी के सेल ख़त्म हो चुके हैं, नष्ट हो चुके हैं, उनको रीबिल्ड करने के लिए ऑक्सीजन एक महत्वपूर्ण तत्व है और उसकी आवश्यकता होगी, और वो हम योग और प्राणायाम से अच्छे से प्राप्त कर सकते हैं। तो योग और प्राणायाम एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। उसके बाद में औषधियों का सेवन, जो औषधियों का सेवन है वो भी बिल्कुल परहेज के साथ सेवन करना है। तो इसका सेवन करने से लगभग ये चारों चरण अगर आप साथ में पालन करते हैं तो लगभग छः से सात महीने में बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। जो चारों चरण हैं इनके बारे में मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। अब तक के लिए धन्यवाद और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसी जानकारी, स्वस्थ संबंधित जो जानकारी है वो आपको आगे भी मिलती रहे। और आपका किसी भी तरह का कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट कीजिए जिसके बारे में आपको जानकारी चाहिए। जय गौ माता, वंदे मातरम मित्रों।